हेलो फ्रेंड्स, तो पिछले वीडियो में हमने candlesticks क्या होती है, कैसे बनती है वो देखा था। अगर वो वीडियो नहीं देखी तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, तो उसे ज़रूर देखना। तो आज हम लोग candlesticks पैटर्न के बारे में सीखने वाले हैं। बेसिकली candlestick patterns देख के हम लोग ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि मार्केट अप ट्रेंड में है या फिर डाउन ट्रेंड में जा सकता है। तो आज हम लोग वो important candlestick pattern कवर करने वाले हैं। तो बेसिकली दो टाइप्स के candlestick पैटर्न होते हैं, एक bullish candlestick pattern और दूसरा बेरिश candlestick पैटर्न। तो आज हम लोग bullish candlestick pattern देखने वाले हैं, जिसमें bullish engulfing, bullish harami, bullish kicker, hammer, inverted hammer, piercing line, morning star, ये सब पैटर्न देखने वाले हैं। ये सब पैटर्न आप नोट कर सकते हो। आज हम सिर्फ बुलिश पैटर्न देखने वाले हैं। तो जब भी ये सब पैटर्न आपको सपोर्ट के पास दिखेंगे तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट अप ट्रेंड में जा सकता है। तो चलिए इन पैटर्न्स को देखते हैं। तो पहला पैटर्न है bullish engulfing pattern. तो जब भी रेड कैंडल फॉर्म होती है और उसके बाद एक बड़ी ग्रीन कैंडल फॉर्म होती है तो हमें ये पैटर्न दिख सकता है, जिसमें green candle previous red candle से बड़ी होनी चाहिए। ये ग्रीन कैंडल रेड कैंडल को पूरी एनगल्फ करनी चाहिए और रेड कैंडल ग्रीन कैंडल के बॉडी में होनी चाहिए। तो जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा हो और ये candlestick पैटर्न दिखे तो अप ट्रेंड हो सकता है। bullish engulfing एक टू candlestick पैटर्न है। आप इसे कौन से भी टाइम फ्रेम पे देख सकते हो। हमें ग्रीन कैंडल के क्लोजिंग पे entry लेनी है और ग्रीन कैंडल के लो पे stop loss लगाना है। तो ये हो गया bullish engulfing pattern. यह एक important candlestick pattern है। तो अभी हम लोग दूसरा पैटर्न देख रहे हैं जिसका नाम है Bullish Harami. तो पहले एक रेड कैंडल फॉर्म होगी और उसके बाद एक ग्रीन कैंडल, लेकिन इस ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन रेड कैंडल के बॉडी के अंदर होना चाहिए। तो जब भी ये candlestick पैटर्न दिखेगा तो मार्केट डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में जा सकता है।
हमें इस candlestick में ग्रीन कैंडल के हाई पे entry लेनी है और रेड कैंडल के लो पे हमें stop loss लगाना है और इसमें रेड कैंडल ग्रीन कैंडल से बड़ी होनी चाहिए। ये भी एक टू candlestick पैटर्न है। बुलिश एंगल्फिंग में ग्रीन कैंडल रेड कैंडल से बड़ी होनी चाहिए, लेकिन Bullish Harami में रेड कैंडल ग्रीन कैंडल से बड़ी होनी चाहिए। तो ये था Bullish Harami candlestick pattern. तो अभी जो नेक्स्ट पैटर्न है उसका नाम है Bullish Kicker. तो इस पैटर्न में तो पहले एक बड़ी रेड कैंडल फॉर्म होगी जिसमें कोई भी विक्स नहीं होंगे, मतलब इसका ओपन प्राइस ही हाई प्राइस होगा और क्लोजिंग प्राइस ही लो प्राइस होगा। तो इसके बाद एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होती है जो एक गैप के साथ ओपन होगी। तो यहाँ पे स्टॉक में पॉजिटिव मूव आ सकता है और ऐसी कैंडल जिसमें विक्स नहीं होते हैं उसे हम लोग मारूबुजू कैंडल बोलते हैं। तो जब भी एक गैप के साथ ग्रीन कैंडल फॉर्म होती है उसे हम Bullish Kicker बोलते हैं। तो हमें इसमें ग्रीन कैंडल के हाई पे entry लेनी है और रेड कैंडल के लो पे stop loss लगाना है। ये भी एक टू candlestick पैटर्न है। तो ये हो गया Bullish Kicker candlestick pattern. तो अभी जो नेक्स्ट पैटर्न है वो है हैमर पैटर्न। तो ये हैमर कैंडल है, आप इसे रेड और ग्रीन दोनों कलर में देख सकते हो। ये ग्रीन तब होगा जब ओपन नीचे होगा और क्लोज ऊपर होगा, और रेड तब होगा जब ओपन ऊपर हो और क्लोज नीचे हो। तो इसमें आप लोअर विक्स देख सकते हो, लेकिन इसमें हायर विक्स नहीं होते हैं। हैमर कैंडल की लोअर विक उस कैंडल की बॉडी से डबल होनी चाहिए। तो अगर ये पैटर्न हमें बॉटम या सपोर्ट पे दिखता है तो अप ट्रेंड हो सकता है। हमें हैमर कैंडल की हाई पे entry ले सकते हैं और इसके लो पर stop loss लगाना है। तो इसमें याद रखें विक की साइज़ बॉडी से डबल होनी चाहिए। तो अभी हम लोग देख रहे हैं Inverted Hammer pattern. तो जैसे हमने हैमर पैटर्न देखा था उसके अपोजिट Inverted pattern होता है। तो Inverted Hammer pattern में बॉडी नीचे की साइड होगी और शैडो या वीक ऊपर के साइड होगा। इसके भी वीक की साइज़ बॉडी से डबल होनी चाहिए।
तो जब भी डाउन ट्रेंड हो और हमें ये पैटर्न दिखे तो वहाँ से अप ट्रेंड हो सकता है। ये भी रेड कलर और ग्रीन कलर दोनों में हो सकते हैं। तो हमें इसके हाई पे entry लेनी है और लो पे stop loss लगाना है। तो ये हो गया Inverted Hammer pattern. तो अभी हम लोग देख रहे हैं Percieng Line pattern. तो इस पैटर्न में जो ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी वो प्रीवियस रेड कैंडल को के लो के नीचे ओपन होनी चाहिए और इस ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग पिछले रेड कैंडल के मिडल के ऊपर क्लोज देनी चाहिए। तो अगर ये candlestick पैटर्न दिखता है तो स्टॉक ऊपर जा सकता है। हमें रेड कैंडल के हाई पे entry लेनी है और ग्रीन कैंडल के लो पर stop loss लगाना है। ये भी एक टू candlestick पैटर्न है। इसमें बस ग्रीन कैंडल ने रेड कैंडल की मिडल के ऊपर क्लोजिंग देना चाहिए। तो अभी हम लोग देखने वाले हैं morning star pattern. Morning star pattern basically three candlestick pattern है। तो पहले एक रेड कैंडल फॉर्म होगी, फिर उसके बाद एक इनडिसीजन कैंडल फॉर्म होगी जिसमें स्टॉक ऊपर या नीचे कहीं मूव नहीं होगा। मतलब ये एक दोजी कैंडल फॉर्म होगी, वो रेड या ग्रीन कौन से भी कलर में हो सकती है। फिर जो थर्ड कैंडल फॉर्म होगी वो एक ग्रीन कलर की होगी। तो यहाँ पे ग्रीन कैंडल के हाई पे हमें entry लेनी है और इस इनडिसीजन या फिर डोजी कैंडल के लो पे stop loss लगाना है। तो इसमें जब ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी तब उसके साथ हाई वॉल्यूम भी होना चाहिए। ये है Morning Star pattern. तो दोस्तों आज इस वीडियो में हमने Bullish candlestick pattern देखे हैं। ये सब पैटर्न्स अगर हमें सपोर्ट जोन पे दिखते हैं तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है। इसमें हम किसी भी टाइम फ्रेम में entry देख सकते हैं। बड़े टाइम फ्रेम में इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलते हैं। तो इन सब पैटर्न से हमें प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि एक अप ट्रेंड आ सकता है। तो इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बेरिश candlestick पैटर्न। तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो।